Hello friends, welcome to model school Rajgarh. दोस्तों, दिल्ली के चांदनी चौक की वो तवायफ जो सिपाही के प्यार में बन गई सरधना सल्तनत की मलिका। जी हाँ दोस्तों, सल्तनत की इस मलिका ने एक गिरजाघर दोस्तों सरधना में बनाया है, जो कि पीसीएस और तमाम कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में ये प्रश्न आते हैं। तो आते हैं इतिहास के आईने में बेगम समरू को जानते हैं। दोस्तों, ये हैं बेगम समरू और ये हैं इनके पति वाल्टर। इनकी कहानी बहुत ही खूबसूरत है। आते हैं इस पूरी की पूरी कहानी, पूरे के पूरे ऐतिहासिक चित्रण को आपके सामने प्रस्तुत करते हैं। मेरठ से 24 किलोमीटर की दूरी पर स्थित सरधना का विश्व प्रसिद्ध गिरजाघर, जहां बेनज़ीर खूबसूरती की मल्लिका बेगम समरू की रूह बसती है। यह गिरजाघर कारीगरी का अद्भुत नमूना तो है ही, साथ ही अपने भीतर सजोए है एक ऐसी दिलेर महिला की कहानी जो तवायफ से प्रेमिका बनी, पत्नी बनी और फिर विधवा हुई तो एक सल्तनत की जागीरदार बन गई। यहाँ तक कि अपनी जीवन के अंतिम दिनों में अपना मजहब बदलकर ईसाई बन गई। यही नहीं, उनकी बहादुरी के किस्से आज भी दोहराए जाते हैं। 48 साल तक सरधना सल्तनत पर अपनी हुकूमत चलाने वाली बेगम समरू की दिलचस्प कहानी आइए जानते हैं। दोस्तों, कितना खूबसूरत ये सरधना का प्रसिद्ध चर्च है, जिसको बेगम समरू ने अपने पति की याद में दोस्तों बनाया था। तो ये बेगम समरू की ज़िंदगी कई पड़ाव और कई पहलुओं से गुजरी। एक किराए के सैनिक से उनकी मुलाकात उन्हें बुलंदियों तक पहुंचाएगी, ये शायद उन्होंने कभी सोचा भी नहीं होगा। सैनिक सोम्बरे ने न सिर्फ उन्हें शोहरत दिलाई, बल्कि उन्हें एक सल्तनत की मलिका भी बना दिया, उनके नाम को इतिहास में अमर कर दिया। यही कारण है कि अपने पति की याद में बेगम समरू ने इस खूबसूरत चर्च का निर्माण करवाया। ये कहानी शुरू होती है दिल्ली के चावड़ी बाजार से, जो 16-17 के दशकों में तवायफों का मोहल्ला हुआ करता था। सत्रह सौ सड़सठ में किराए के एक सैनिक अक्सर मनोरंजन के लिए इस जगह पर आते थे। इसी दौरान फ्रांस का एक किराए का सैनिक वाल्टर रेनहार्ड सोब्रे भी लड़ाई के साथ दिल्ली में रुका हुआ था। सोब्रे मुगलों की ओर से अंग्रेजों के खिलाफ लड़ रहा था। उसे पटना का कसाई भी कहा जाता है। एक दिन वाल्टर वाल्टर सोम्ब्रे भी चावड़ी बाजार के रेड लाइट एरिया में एक कोठे पर जा पहुंचा, जहां तबले की थाप पर थिरकती नाजुक कदकाठी की एक खूबसूरत लड़की पर उसकी नज़र ऐसी बंधी कि वाल्टर हमेशा के लिए उसी का हो गया। चौदह साल और साढ़े चार फुट की उस खूबसूरत नैन नक्श वाली लड़की का नाम था फरजाना। यहीं से फरजाना की ज़िंदगी बदलती शुरू हो गई। फरजाना भी वाल्टर के प्यार में पड़ चुकी थी।
जहां भी वाल्टर जाता, फरजाना साथ जाती। वह सोम्ब्रे के पार्टनर के रूप में रहने लगी। लखनऊ, रुहेलखंड, भरतपुर और आगरा सहित वह हर जगह सोम्ब्रे के साथ गई और लड़ाई में हिस्सेदारी करती। दोस्तों, ये फरजाना यानी बेगम समरू का महल है, जिसको दोस्तों मुगल बादशाह ने उसको प्रदान कर किया था। इस समय ये भारतीय स्टेट बैंक है दिल्ली में। आगे चलते हैं। इसी दौरान लोग उन्हें सोम्ब्रे यानी उनके हस्बैंड का नाम सोम्ब्रे ही था कि अपभ्रंश के रूप में समरू बुलाने लगे। इसके बाद मुगल शासक शाह आलम द्वितीय ने वाल्टर को यूपी के सरधना का जागीरदार बना दिया। शाह आलम द्वितीय ने उन्हें तोहफे में दिल्ली में एक महल बनवा कर दिया था। हालांकि आज यह बैंक है, लेकिन पुरानी इमारत आज भी इतिहास की गवाह है। दोस्तों, ये पुरानी इमारत है, सरधना में बेगम समरू का महल। वाल्टर के साथ फरजाना मेरठ के सरधना आ गई और अब वह बेगम समरू हो चुकी थी, लेकिन 1778 में वाल्टर की अचानक मौत हो गई। इसी दौरान शाह आलम द्वितीय और तकरीबन 4000 सैनिकों की रजामंदी के बाद बेगम समरू को सरधना का जागीरदार बना दिया गया। दोस्तों, आप सरधना के इस ऐतिहासिक चर्च को देख सकते हैं जिसको बेगम समरू ने बनवाया था और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में आते हैं। पति की मौत के तीन साल बाद फरजाना ने फरजाना ने ईसाई धर्म कबूल कर लिया और जोहाना नोबिलिस सोम्ब्रे बन गई। 1822 में बेगम समरू ने अपने फ्रांसीसी पति की याद में सरधना में विशाल कैथोलिक गिरजाघर का निर्माण करवाया था। इटली के कलाकारों ने उस वक्त 2700 सोने की मुहर लेकर पत्थरों पर इन जीवंत मूर्तियों को उकेरा। एक जमाने में सरधना स्टेट का इलाका अलीगढ़ से लेकर सहारनपुर तक हुआ करता था। सरधना स्टेट भले ही अपने वैभवशाली इतिहास को संजोए हो, लेकिन आज उसकी हालत बड़ी खराब है। कभी मेरठ जिला मुख्यालय सरधना स्टेट का परगना हुआ करता था। आज यहाँ पहुँचने के लिए घंटों जाम से जूझना पड़ता है। इसे पर्यटक स्थल के रूप में डेवलप किया जा सकता था, लेकिन हुक्मरानों की अनदेखी ने उसके इतिहास पर काली स्याही पोत दी। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इतिहास की इस श्रृंखला में आज आपको भेंट कराया बेगम समरू और बे, बेगम समरू के गिरजाघर को भी आपने दोस्तों देख लिया कितना खूबसूरत है। अक्सर प्रश्न इससे आते हैं। अगर आपको ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन, ये कंटेंट अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, चैनल पे कमेंट करना, इसे अपने जैसे दोस्तों के बीच में शेयर करना। लेकिन अगर आप मॉडल स्कूल राजगढ़ की इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.